Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसी योजना लेकर आए हैं जिसमें ज़रूरतमंद और गरीब लोगों को तीस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद सरकार की तरफ से दी जाती है। और यह किन परिवारों को दी जाती है हम आपको इस वीडियो में बताएंगे, और इसके लिए क्या डॉक्यूमेंट चाहिएंगे और क्या नियम सरकार ने रखे हैं वह भी हम आपको संपूर्ण जानकारी देंगे। तो आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आज का जो वीडियो है थोड़ा सा इमोशनल है, तो कोई दिल पर मत ले। हमारा काम केवल आप तक सरकारी योजनाओं को पहुंचाना है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने गरीब और ज़रूरतमंदों की सहायता करने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। इसी संबंध में सरकार के द्वारा बहुत सारी योजनाएं चलाई हुई है जिसमें गरीब लोगों को आर्थिक मदद दी जा सके। ऐसी ही योजना आज हम आपके लिए कर, लिए लेकर आए हैं जिसमें तीस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद की जाती है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इस योजना को गांव और शहर में रहने वाले गरीब परिवारों के लिए शुरू किया है। इस योजना का नाम पारिवारिक लाभ योजना है। पहले इस योजना में बीस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती थी, लेकिन फिर इसे बढ़ा करके तीस हज़ार रुपये कर दिया है। जो राष्ट्रीय पारिवारिक लाभ योजना है, पहले उसमें बीस हज़ार रुपये दिए जाते थे, लेकिन अब उसे बढ़ा करके तीस हज़ार रुपये कर दिया है। इस योजना के अंतर्गत अगर परिवार के कमाऊ सदस्य की असमय मृत्यु हो जाती है या निधन हो जाता है तो उनके परिवारों को तीस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद सरकार की तरफ से दी जाती है। देखिए, अगर परिवार के जो मुख्य सदस्य, मेन सदस्य, कमाऊ सदस्य है, उसकी मृत्यु असमय हो जाती है तो सरकार की तरफ से ऐसे परिवारों को तीस हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती है। दोस्तों, वैसे तो अगर परिवार के किसी सदस्य की असमय मृत्यु हो जाए तो उसकी भरपाई करना मुश्किल है, लेकिन जब परिवार का कमाने वाला मुख्य आदमी ही चला जाता है तो परिवार पर गमों का पहाड़ टूट जाता है। ऐसे में परिवार के अन्य सदस्य को समझ नहीं आता है कि परिवार की जीविका कैसे चलाई जाए, तो इसलिए सरकार ऐसे परिवारों की आर्थिक मदद करती है। तो इसके लिए कौन अप्लाई कर सकता है? देखिए, सबसे पहले वह उत्तर प्रदेश का निवासी होना चाहिए। अगर ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो ऐसे परिवारों का आय प्रमाण पत्र यहाँ पर छियालीस हज़ार रुपये होना चाहिए। अगर शहरी क्षेत्र से आते हैं तो उनका जो आय है वार्षिक छप्पन हज़ार पाँच सौ रुपये होनी चाहिए। उस सदस्य की उम्र 18 वर्ष से लेकर 60 वर्ष के बीच की होनी चाहिए। अगर 60 वर्ष से ऊपर की होगी तो वह योजना का लाभ नहीं ले सकते, क्योंकि भारत में किसी भी नौकरी की अधिकतम और न्यूनतम सीमा तय की गई है। देखिए, अगर 18 से 60 वर्ष के बीच उनकी आयु है तो वह योजना के हकदार है, और अगर 60 वर्ष से ऊपर है तो फिर वह योजना का लाभ नहीं ले सकते।
चलिए आगे डॉक्यूमेंट देखते हैं क्या क्या चाहिएगा। मृत्यु प्रमाण पत्र, यानी कि जिस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है उसका मृत्यु प्रमाण पत्र, व्यक्ति का आधार कार्ड, पासपोर्ट साइज के फ़ोटो, बैंक पासबुक, निवास प्रमाण पत्र और मृतक की उम्र जानने के लिए उसका पहचान पत्र होना चाहिए। अगर आपके परिवार में ऐसी दुखद घटना घटी है तो आपको जो व्यक्ति है उनकी मृत्यु हुई है उनका मृत्यु प्रमाण पत्र बनवाना होगा और उनका आधार कार्ड, पासपोर्ट साइज के फ़ोटो, बैंक पासबुक, निवास प्रमाण पत्र और मृतक की आयु जानने के लिए उसका पहचान पत्र, यहाँ पर ये डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो दोस्तों, अगर कोई परिवार पात्र है और वह आर्थिक रूप से कमज़ोर है और उसके साथ यह दुखद घटना हो भी सकती है तो वह इस योजना में अप्लाई कर सकते हैं। और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।